नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा वीडियो है ये हेवी वोट की जो प्रेस आती है, आयरन आती है, तो इसकी वायरिंग है वो अपने किस प्रकार से करते हैं और ये इसका आयरन कंडक्टर है, ये किस प्रकार से अपने लगाते हैं। तो मेरे पास एक आयरन है और एक आयरन कंडक्टर है और एक है जो वायर है वो किस प्रकार से लगानी है अपने को, उसमें तीन वायर रहती है, तो इस इसमें किस प्रकार से लगेगी तो मैं कंप्लीट इसी वीडियो में सिखाऊंगा आपको। तो ये देखिए मेरे पास वायर है, इसमें टोटल तीन वायर है, एक रेड, एक ब्लैक और एक है ग्रीन। तो अपने इसके कनेक्शन है वो किस प्रकार से करेंगे, तो सबसे पहले अपने को इसको खोल लेना है। तो मैं इसे जल्दी से खोल लेता हूँ। तो मैंने इसके दोनों स्क्रू खोल दिया है और ऊपर का कैप हटाएंगे तो इसमें टोटल आपको दो पॉइंट दिखेंगे। तो आपको दोनों पॉइंट में कौन सी वायर लगानी है वो आप मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले अपने को रेड और ब्लैक वायर है, इन दोनों के थिम्बल है, आगे से इनको निकाल लेना है और वायर को है जो छील लेना है, क्योंकि आगे से अच्छे पीवीसी हटा देना है और वायर को है अच्छे से छील लेना है। तो मैं इसे जल्दी से छील भी देता हूँ और उसके बाद में अपने कंप्लीट कनेक्शन सीखेंगे। तो ग्रीन वायर है जो कि अर्थिंग का पॉइंट है, तो अपने जो बॉडी अर्थ होता है उसमें लगाएंगे। तो इसमें बॉडी अर्थ का अपने कोई पॉइंट नहीं है, क्योंकि ये बॉडी से कोई अर्थ नहीं होती है, सीधी होती है, तो इसमें इस पॉइंट का अपने यूज़ नहीं करेंगे। ग्रीन वायर है उसका यूज़ अपने नहीं करेंगे। जो heavy weight automatic press press आती है उसमें है जो कि इस ग्रीन वायर का यूज़ होता है। तो मैं सबसे पहले ये रेड और ब्लैक वायर है इनको लगा लेता हूँ और उसके बाद में अपने को इसकी पैक कर कर टेस्टिंग करनी है, ये सही से वर्क करता है या नहीं। तो मैं पहले रेड वायर लगा लेता हूँ एक पॉइंट में और दूसरे वाले पॉइंट में जो ब्लैक वायर लगा लेते हैं और उसके बाद में अपने इसका कैप है जो लगाकर अच्छे से फिट कर देंगे। इस प्रकार से अपने को रेड और ब्लैक दोनों वायर लगा लेनी है और इस ग्रीन वायर को पास से कट कर देना है, इस प्रकार से कट कर देना है। ये देखिए इसका थ्री पिन टॉप में आपको बताता हूँ, ये न्यूट्रल है, एक न्यूट्रल एक लाइन और एक ऊपर वाला पॉइंट है जो अर्थिंग का है जो कि है ग्रीन वायर। तो ग्रीन वायर मैंने काट कर पहले से अलग कर दी है और अब इसको हम कैप लगाकर अच्छे से फिट कर देंगे वापस। दोनों स्क्रू है उसको अच्छे से टाइट कर देंगे। तो मैं इसे जल्दी से अच्छे से फिट कर देता हूँ और उसके बाद में अपने को इसकी टेस्टिंग करनी रहेगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मैं इस प्रकार से अच्छे से इसको लगा देता हूँ, दोनों स्क्रू टाइट कर देते हैं।
तो ये प्लग है जो आपको इलेक्ट्रिक शॉप पर तीस से चालीस रुपये का अच्छे से अच्छा मिल जाएगा। तो मैं इसको दोनों को अच्छे से लगा लिया है और अब इसमें जो बैक साइड में है दो पिन लगी हुई है, उसके ऊपर अपने को लगाएँगे और सबसे पहले अपने को जो सीरीज़ में सप्लाई देनी है और उसके बाद में अपने 220 वोल्टेज, ये देखिए मेरे पास 217 वोल्टेज आ रही है और ये अपने डायरेक्ट है। तो इसको लगाकर स्विच चालू करेंगे तो अपने 2.5 के करीब ये लोड ले रहा है, तो ये अपने अच्छे से वर्क कर रहा है और हीटिंग है इसकी जो प्रॉपरली आ रही है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you for watching.